दोस्तों, सबसे पहले हमने आलू बॉईल कर लिया, उसको अच्छी तरह से हमने मैश कर लिया। इसमें हरी मिर्च डाल दी, या अदरक डाल दिया, लाल मिर्च, नमक, थोड़ा सा हमने पालक काटा है और यहाँ पर गाजर, मटर और ये सूजी। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद अपने हाथों से, जैसे हम पुए और बनाते हैं तो उसी तरह से हाथों से दबा के अच्छी तरह से बना के। तो दोस्तों, तैयार है सूजी के पकौड़े।